Hello students, let's see the question. So the question says what is the valency of iron in ferric hydroxide? यहाँ पे आपको गौर करना पड़ेगा इस सफिक्स में। सफिक्स क्या है? आईसी। आपको पता है कि वेरिएबल वैलेंसी होते हैं किसी किसी एलिमेंट्स के। वेरिएबल वैलेंसी यानी मोर देन वन वैलेंसीज। तो आयरन का क्या होता है? आयरन का होता है टू एंड थ्री। अगर लेस वैलेंसी वाला जो है उसके अगर कोई कंपाउंड्स होता है यानी यहाँ पे टू, तो वहाँ पे हम ओ यू एस लगाते हैं सफिक्स में। और अगर हायर जो वैलेंसी होता है उससे कोई कंपाउंड बनते हैं तो वहाँ पे हम सफिक्स में क्या लगाते हैं? आई सी इक लगाते हैं। आप यहाँ साफ साफ देख सकते हो कि ferric hydroxide बोला गया है यानी आई सी लगे हैं, तो ferric hydroxide का फॉर्मूला भी लिख लेते हैं। वैसे तो हमें आंसर समझ में आ गया है, ferric hydroxide का फॉर्मूला कुछ इस तरीके का होगा, क्योंकि हाइड्रोक्साइड जो पॉलीएटॉमिक आयन है उसका वैलेंसी हो जाता है वन, तो आयरन के आगे कोई भी कुछ नहीं लगेगा, वन लगेगा जिसको हम लिखते नहीं हैं, राइट। तो ये हो जाएगा ferric hydroxide का फॉर्मूला। और आपको तो आंसर ऑलरेडी पता चल गया है कि इसका वैलेंसी क्या होगा, जो ज़्यादा वाला वैलेंसी है यानी ऑप्शन ए में रहा थ्री। I hope ये समझने में आपको कोई डिफिकल्टी नहीं है। Thank you so much.